गर्मियों में छाछ से बेहतर और कुछ नहीं। यह स्वाद और सेहत दोनों से भरपूर तो होता ही है, साथ ही ये शरीर में ठंडक बनाए रखने और तरोताज़ा रहने में हमारी काफ़ी मदद करता है। तो आज मैं आपको चुटकियों में घर पे बन जाने वाली मसाला छाछ की रेसिपी बता रही हूँ। ये मसाला छाछ की रेसिपी एक बार पी लेने के बाद आप दिन भर कूल कूल फील करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमें लेना है एक ग्राइंडर जार और इसमें हमें ताज़ी गाढ़ी दही डालनी है करीब एक कप। ये मैं चार लोगों के हिसाब से बना रही हूँ तो मैंने कम से कम ढाई सौ ग्राम जितना दही लिया है। तो क्योंकि हम मसाला छाछ बना रहे हैं तो इसमें हम डाल देंगे एक हरी मिर्च हल्का सा तीखापन के लिए, आधा इंच अदरक को घिसकर डाल देंगे। साथ ही में आधी टीस्पून इसमें चाट मसाला पाउडर, काला नमक, जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर डालेंगे। साथ ही में हमें इसमें हरे धनिया की पत्ती डालनी है ताज़ी, तो मैंने एक मुट्ठी भर जितना डाला है। और इसके साथ मैंने पुदीने की पत्तियाँ ली कि सूखी पुदीने की पत्तियाँ हैं, आप ताज़े पुदीने की पत्तियाँ भी यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी मैंने मुट्ठी भर डाला है। अब टेस्ट के अनुसार इसमें नमक डालिए और साथ ही में इसमें हम तीन कप पानी डाल देंगे। तो पानी आप अपने ज़रूरत के हिसाब से गाढ़ा पतला जैसा पसंद करते हैं वैसा रख सकते हैं। ये मैंने चार कप के हिसाब से बनाया है। और अब इसका ढक्कन लगाकर हमें ब्लेंड कर लेना है। पत्तों को इसके साथ हमें एकदम बारीक नहीं पीसना है, पत्ते थोड़े खड़े खड़े ही रहते हैं जो अच्छे लगते हैं। तो लीजिए, पीसने के बाद ये हमारी मसाला छाछ बनके तैयार है। तो इसे ग्लास में डालकर सर्व करेंगे। ग्लास में सर्व करने के बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दें और भी बढ़िया टेस्ट आ जाता है और दिखने में भी अच्छा लगता है। और इसे आप बिना आइस क्यूब के ही सर्व करें तो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। बस ठंडी दही का यूज़ करेंगे तो आपकी छाछ भी एकदम ठंडी ठंडी बनेगी और एकदम आपको पीने के बाद तरोताज़ा फील होगा। आप इसे नाश्ते में या फिर दिन में खाने के बाद कभी भी पी सकते हैं। तो आप मेरी इस रेसिपी से मसाला छाछ घर पर ज़रूर बनाइएगा। बाज़ार के पैकेट वाले मसाले छाछ को ना पीकर आप ये इसे घर पर ही बनाइए। इसे नियमित रूप से पीने से आपको इसके बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। भयंकर गर्मी में ये आपकी पेट को ठंडक तो देगा ही, साथ ही आपकी सेहत भी दुरुस्त रहेगी। ये मसाला छाछ भोजन को जल्दी पचाता है और इसको पीने से आपको शरीर में पानी की भी कमी नहीं होती। तो इन गर्मियों में बाज़ार के महंगे महंगे समर ड्रिंक्स ना पीकर आप ये देसी मसाला छाछ ज़रूर बनाकर पीजिए और सबको पिलाइए, आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। मसाला छाछ की ये रेसिपी आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों और परिवार के संग शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे पेज India Ka Tadka को Facebook पे फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।